हलो दोस्तों स्वागत है एक और नए वीडियो में में हूँ आपका दोस संदीप और मेरे साथ आए हुए अजे भाई फिलाल में पहुंचका हूँ आदितपूर गाई अभी हम लोग इविनिंग के टाइम में आए हैं और यहां पे देखिए यह एस टाप के ग्राउंड और यहां पे देखिए बच्चे लोग गिर्केट वगेरा खेल रहे हैं यह है पंडाल का लुक जो की अभी बन रहा है यह सब तैयारी चल रही है जो की हर बार जमसितपूर में काफी ज्यादा चर्चा में रहता है इस टाइप का दुर्गापुजा पंडाल तो गाईज इस ब बार का जो लुक है कुछ इस तरह से है देख सकते हैं काम अभी प्रोग्रेस में है चल रहा है काम यहां कुछ डिजाइनिंग बगेरा बनके रखा गया है यह सब लगने वाला है और इस साइड से पंडाल का जो व्यू है वह इस तरह से हैं आप लोग कहां से हैं नोबोदी दाम से देखिया आये हैं और यहां जमशेदपूर में अपना जो कारीगरी दिखा रहे हैं देख सकते हैं यहां अभी पुरा काम जो है चल रहा है अंदर बहुती सुंदर तो यहां से अभी हम लोग को पता चला कि लगबग पुजा से पहले यह पंडाल रेडी हो जाएग और यह खास बात है कि यहां में जो कारीगर लगे हुए हैं वे नौबोदीट से आये हुए हैं यहां आसपास के कहीं कारीगर नहीं है जो कि आप लोग देखी सकते हैं कितना बहतरीन लोग यहां पे एस टाइप का इस बार होने वाला है तो गाईज यह वीडियो आप जोतिर लिंग में से एक घुजरात का खेमस टेंपल है तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं समाप्स करते हैं यह पंडाल आप लोग कैसा लगा कमेंट करके ज़रू बताईएगा और यह कंप्लीट होने के बाद इसका भी विईव हम फिर दुबारा वीडियो बनाएंग है तो चलिए आज कि इस व्लोग में इतना ही मिलते हैं फिर से नेक्ट व्लोग के साथ तब तक लिए हमें इताने की ज़ते दे जै हिंद जै भारत और यह है अधित्पूर का में रोड जो है आगे में है देख सकते हैं और यह यहां से पूरा जो है पूरा भीड़ी रहता है पूरा जाम रहता है रोड यह करीबन यह पूरा मैदान मेले के मेले में जो जूला हो गया रहता है उस सब से भरा हुआ रहता है और देखी सकते हैं यह आस-पास को जो इलाका रहता है पूरा जाम रहता है पूरा क्राउड रहता है गाईस